आगे आप यह कौन सा तरीका अपनी मेड की साथ बैठके हसस के बाते करने का मेड नहीं है वो मेरी फैमली मेंबर की तरह है दस साल से मेरे घर पे है उसने मेरा हर दुख सुत में साथ दिया है मेरे बच्चों को इतने प्यार से पाला है यह किसी के नहीं होते यह आज यहां पर है तो कल कहीं और पे कोई हजार पे फालतू देगा तो इन्होंने तल से आना नहीं है तुमारे घर पे भावी दो मिनिट में मैं आते हूँ हलो आपकी फ्रेंड का एक्सिडेंट हो गया है उसकी हालत नाजुक है आप जल्द से जल्द एबी नेगेटिव ब्लड का इंतिजाम करिए क्या हुआ जो मेरा बच्पन का दोस्त था ना उसका एक्सिडेंट हो गया है और डॉक्टर ने बोला उसको ब्लड की जरुरत है अगर उसको ब्लड नहीं मिला तो बच नहीं पाएगा कौन सा ब्लड ग्रूप अबी नेगेटिव अबी नेगेटिव यह तो बहुत मुश्किल से मिलता है जो भी है तुम अपनी फ्रेंट्स को ट्राइ करो मैं भी अपने दोस्तों को फोन करता हूँ हलो भाई हलो भाई मेरेको ना अबी नेगेटिव ब्लड की बहुत सग जरूरत है यह ब्लड ग्रूप नहीं मिल सकता यह बहुत मुश्किल है बाई मेरा मतलब नहीं है उससे जहां मर्जी से लेकर आओ जितना मर्जी पैसा लगे मुझे चाहिए तो चाहिए अब ही चाहिए मेरे को अर्जिन कोई इंतिजाम हुआ? अरे कहां कोई इंतिजाम हुआ? कोई हमारी मदद करने कोई तयार नहीं है मैं तो पैसा खर्चने के लिए पर तयार हूँ लेकिन कहीं से कोई मदद नहीं मिल रही इतनी जल्दी हिम्मत मत हारो भगवान पे भरोसा रखो कोई ना कोई भगवान का रूप बनकर हमारी मदद करने जरूर आएगा भगवान पानी पीलो भावी भगवान इतना परिशा ने कुछ इंतिजाम हुआ क्या? नहीं बेटा कोई इंतिजाम नहीं हुआ होस्पिटल से फोन है हां जी डॉक्टर साप देखिए आपका दोस्त अब खत्या से बाहर है उसको बलड मिल चुका है तो किस ने दिया? आपके घर से आपकी मेड आई थी उसने बलड दिया क्या हुआ? अब वो बिल्कुल ठीक है उसको बलड मिल गया है किस ने दिया बलड? हमारी मेट सुश्मिता ने उसको भुलाओ मुझे उससे मिलना है मगर वो तो मेरे से छुटी लेकर गई है के दिया मा की तुबेट खराब है दवाई दिला के लाती हूँ अब मुझे समझ आ गया है इस अमीर गरीब में कुछ नहीं रखा ये तेरा स्टेटस ये मेरा स्टेटस सब बेकार की बाते हैं कुछ नहीं पता भगवान किस रूप में हमारी मदद करने आ जाए